जिला सिरमोर में देर राथ हुई भारी बारिश ने जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है। ग्रामीन इलाकों के बस रूट ठप हो गए हैं। ग्रामीन समेथ शहरी ख्रेत्रों में बिजली सप्लाई भी प्रभावित हुई है। जिला सिरमौर में भारी बरसाथ की वजह से 40 से 50 बस रूट प्रभावित हुए हैं जिसकी वजह से ग्रामीन इलाकों में लोगों को आने जाने में भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी और नाहन शहर में भी बिजली की सप्लाई ठप रही है बिजली यहां 5 घंटे गुल रही। नाहन बसड़ा के प्रभारी अनिर कुमार ने बताया कि भारी बरसाथ के करम के कारण नाहन शहर में बस सिवा प्रभावित हुई है। पंदरा से बीस बस रूट ठप हो गए है। नाहन से शिमला को जाने वाले हाईवे पर भी दो घंटे से ज्यादा यातायात बंद रहा। कई बस रूट आधे रास्ते तक ही चल पाए। इसके अलावा पौटा साहब शिलाई रेणू का समेत कई लागों में बसे नहीं चल पाई। जैसे कि हमारा नहान से रेणू का रोड, नहान से गत्तू रोड, नहान से रामादोन रोड, नहान से कोलोला बूट बाया चासी और बाया शैन वाला। यहां तक कि नहांच से शिम्ला रोड़ भी लगबग दो गंटे के करीब बंद रहा अब भी तक हमारे पास पूरे शिर्मोर का यह रूट रेलका क्षेत्र में सराहंग शेत्र में या आपके पाउंडक शेत्र में सिलाइक शेत्र में बंद हैं हमारे 40-50 रूट वर्फा के कान प्रभाइद होते हैं तो लगबग दो या धाई के करीब लाग के करीब हमारे को प्रति दिन नुक्सार उठाना बड़ता है